हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में system restore कैसे करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टैप कर देना है restore, restore टैप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्रिएट ए रिस्टोर पॉइंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे सिस्टम रिस्टोर पॉइंट यहाँ पे नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले चेक कर लेना है आपका यहाँ पे ऑन है या नहीं। यदि ऑन नहीं होगा, यानी मान लीजिए आपने system restore क्रिएट नहीं किए होंगे तो यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो इस केस में आपको क्या करना है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से ऑन कर लेना है। यहाँ पे आप कॉन्फ़िगर करके यहाँ से ऑन कर दीजिएगा, यहाँ से आप टर्न ऑन कर दीजिए, यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करके यहाँ से आपको रिस्टोर पॉइंट क्रिएट कर लेना है। इसके बाद क्रिएट करने के बाद यहाँ पे अनहाइड हो जाएगा। इस तरह से आपके केस में भी यहाँ पे system restore आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस system restore के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपके केस में जितना भी system restore क्रिएट किए होंगे यहाँ पे आपको सारा दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, जिस system restore पॉइंट से आप इसको रिस्टोर करना चाहते हैं उस पॉइंट को आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब यदि आप देखना चाहते हैं इस रिस्टोर से यदि आप रिस्टोर करेंगे तो क्या क्या डिलीट होगा, इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे स्कैन अफेक्टेड प्रोग्राम इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे लिस्ट दिख जाएगा, यदि आप उस रिस्टोर पॉइंट से रिस्टोर करते हैं तो क्या क्या अनइंस्टॉल होगा, कौन सा प्रोग्राम इफेक्ट होगा, यह सारा चीज यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको मैं रिस्टोर करने से पहले दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ ताकि आपको दिख जाए ये रिस्टोर हुआ या नहीं। यहाँ पे मैं एक और क्रिएट कर देता हूँ। मान लीजिए ये डाटा है, इसके अंदर कोई डाटा है या सॉफ्टवेयर है, जो भी मर्जी है, यहाँ पे मैं क्रिएट करके आपको दिखा दिया हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इसको रिस्टोर करता हूँ। चलिए एक और क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये केवल मैं एग्जाम्पल दिखाने के लिए मैं आपको ये यहाँ पे क्रिएट करके दिखाऊँ, ये जरूरी नहीं, इसको आपको क्रिएट करना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो भी रिस्टोर पॉइंट से आप रिस्टोर करना चाहते हो वो रिस्टोर पॉइंट यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपने कोई भी डाटा सेव नहीं किया हुआ है, मान लीजिए कोई आपने डॉक्यूमेंट ओपन करके रखा है या आपने कोई फोल्डर ओपन करके रखा है या नोटपैड ओपन करके रखा है, उसमें आपने डाटा सेव नहीं किया, तो जो भी आपका काम का डाटा है यानी जो भी फाइल ओपन है जो सेव नहीं किया उसको सबसे पहले आप सेव कर लीजिए और उस फाइल को क्लोज कर दीजिए। जो भी फोल्डर ओपन है उसको क्लोज कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से रिस्टोर होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद इस तरह से यहाँ पर रिस्टोर होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको वेट करना है।
system restore होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा system restore कंप्लीटेड सक्सेसफुली, और यहाँ पे कब कंप्लीट हुआ है यहाँ पे आपको डेट एंड टाइम भी दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये system restore हो चुका है, लेकिन ये डाटा जो हमने रखा था ये डिलीट नहीं हुआ, ये एज it है। तो इस तरह से आपका डाटा सेव भी रहेगा, जरूरी नहीं है वो डिलीट हो जाएगा। इस तरह से आप system restore कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.